Hello and welcome to our YouTube channel JK ExamTrip. My dear friends, Directorate of School Education Kashmir की तरफ से एक Advertisement Notice निकाला गया है, तो इस वीडियो में हम इसी के रिलेटेड बात करेंगे। तो ये जो नोटिस है ये आपको Directorate of School Education Kashmir की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से इसको आप, अ, डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं ये किसके रिलेटेड है। तो ये जो नोटिस है ये निकाला गया है जी हायरिंग को लेके, किसकी, Cluster Resource Coordinator for Teaching Support till end of academic session 2023 to 2024 for government high and higher secondary schools. जो भी जे एंड के के अंदर हाई या फिर Higher Secondary Schools हैं उनके लिए यहाँ पे टीचर्स और लेक्चरर्स को जो है हायर किया जा रहा है Academic session 2023 to 2024 contract basis पे। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हायर किए जा रहे हैं Cluster Resource Coordinator for Teaching Support, तो इनका जो टाइम पीरियड रहने वाला है ये 31 March 2024 तक रहेगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पोर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये जो नोटिफिकेशन नंबर है ये 1 DSC के ऑफ 2023, ये नाइन्थ ऑफ अगस्त 2023 को पब्लिश किया गया था इनकी वेबसाइट पे। यहाँ पे जो एप्लीकेशन का मोड है इन पोस्ट्स के लिए आप जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। तो यहाँ पे जो, अ, पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट्स हैं वही इसके लिए अप्लाई कर सकेंगे और इनकी जो परसेंटेज है वो कितनी होनी चाहिए, तकरीबन 50% मार्क्स जो है वो होने चाहिए किसके अंदर, पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर। और जो है जो भी अप्लाई करेंगे इन वैकेंसीज के लिए या पोस्ट के लिए तो वो होने चाहिए domicile of UT of Jammu and Kashmir. मैं दोबारा यहाँ पे बता देता हूँ कि ये जो हायरिंग की जा रही है ये टेम्पोरेरी बेसिस पे है, जिसको हम कॉन्ट्रैक्ट बेसिस भी कह सकते हैं। Cluster University Coordinator for Teaching Support, high school में टीचर्स और Higher Secondary School में लेक्चरर्स की लेक्चर्स, लेक्चरर्स जो है वो हायर किए जा रहे हैं। तो कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं और कितनी कितनी पोस्ट हैं तो यहाँ पे नीचे जो है दिए हुए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बॉटनी की बात करें तो यहाँ पे 45, केमिस्ट्री के 57 पोस्ट हैं, कॉमर्स की जो है वो 15 है, इकोनॉमिक्स की 40 पोस्ट हैं, एजुकेशन की 48 और ईवीएस की 30, English 82, geography 8, English Hindi 6, history 40, Kashmiri 8, मैथ की जो है hundred, physics fifty five, political science sixty, sociology thirty, statistics six, Urdu की सिक्सटी फाइव एंड जोलॉजी की फिफ्टी थ्री पोस्ट है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें टर्म्स एंड कंडीशन की, तो हायरिंग जो है ये टेम्पोरेरी बेसिस पे है at higher secondary level and secondary level as per need. और जो मंथली आपको पे मिलेगी वो रहने वाली है रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। उसके बाद सिलेक्शन जो होगी वो मेरिट बेस पे होगी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, ये हायरिंग जो है thirty first March twenty twenty four तक ये उसके बाद एंड हो जाएगी। देन उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें जो टेन्योर है, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो ये thirty first March twenty twenty four है। कोई भी फर्दर नोटिस इसके बारे में नहीं दिया जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे एज लिमिट की, तो फोर्टी ईयर एज लिमिट रखी है। Not born after one one two thousand five and one one nineteen eighty three, not born before. उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो कैंडिडेट्स जो है वो डोमिसाइल होने चाहिए UT of Jammu and Kashmir के। तो फॉर्म जो है आप ऑनलाइन फिल करेंगे और उसके साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे मांगा गया है आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एफिडेविट का फॉर्मेट यहाँ पे नोटिस के एंड पे दिया हुआ है, तो <clears throat> उसको आपने क्या करना है, प्रिंट करवाना है और उसके बाद अटेस्ट करवाना है फर्स्ट क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट से और उसके बाद इसको अपलोड कर देना है। देन उसके बाद DOB, date of birth certificate, या इसकी जगह टेंथ की मार्कशीट जो है वो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको PG degree along with consolidated marks card, जो भी आपकी पीजी की डिग्री होगी और इसके साथ मार्क्स कार्ड भी आपको अपलोड करने हैं। उसके बाद अगर आपने एमफिल किया तो एमफिल के सर्टिफिकेट आपने अपलोड करनी है। अगर आपने पीएचडी करी है तो फिर यहाँ पे आप, आपको पीएचडी की सर्टिफिकेट अपलोड करनी है। और उसके बाद अगर आपने नेट या सेट किया है तो क्वालिफाई किया है तो उसके बाद यहाँ पे फिर आपको क्या करना है, उसकी सर्टिफिकेट जो है वो अपलोड कर, कर देनी है। तो अगर आपने आप जो है रिसर्च पेपर वगैरह या रिसर्च पब्लिकेशन है आपकी, तो उसका जो फ्रंट पेज होगा वो आपने स्कैन करके उसको अपलोड कर देना है, लेकिन ये नॉट मोर देन फाइव, पाँच से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो उसके बाद आपको यहाँ पे देना पड़ेगा character antecedent certificate from special D G C I D J and K, ये आपको आप देना पड़ेगा आफ्टर फाइनल सिलेक्शन के बाद जो है वो यहाँ पे आपको देना पड़ेगा करेक्टर सर्टिफिकेट किस जो।
कौन बना के देगा आपको? Special D G C I D J and K. तो यहाँ पे अगर हम बात करें किस तरीके से आप जो है अप्लाई करेंगे, अप्लाई के लिए ये जो है आपको लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको आप सिंपली कॉपी कीजिए और जाके ब्राउज़र में पेस्ट कीजिए, तो उसके बाद ये जो है ओपन हो जाएगा। या आप जो है यहाँ पे ये जो वेबसाइट है D S C K dot N I C dot in official website पर आप विजिट करें और वहाँ पे ये आपको लिंक मिल जाएगा अप्लाई का। तो इसके रिलेटेड हम जो है डेडिकेटेड वीडियो लाएंगे, तो वहाँ से भी आप उसको जो है हेल्प आपको मिल जाएगी। तो अगर हम बात करें यहाँ पे कब तक जो है आप अप्लाई कर सकेंगे, तो ये रहने वाले रहने वाली है जी ट्वेंटी ऑफ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का आप ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक आप जो है इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। तो मोड की पहले हम बात कर चुके हैं कि आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो सिलेक्शन जो है हमने डिस्कस किया है कि वो मेरिट बेस पे होगी। तो यहाँ पे वेटेज कितना कितना दिया है तो इसके बारे में हम देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें पीजी के 80 पॉइंट्स हैं, ये होंगे प्रो डेटा बेसिस पे। उसके बाद एमफिल के जो है 5 पॉइंट्स रखे गए हैं। उसके बाद पीएचडी नेट और सेट के 10 पॉइंट्स रखे गए हैं। और उसके बाद पब्लिकेशंस के जो है 5 पॉइंट्स रखे गए हैं। 1 पॉइंट जो है वो होगा फॉर ईच सच पब्लिकेशन आपको मैक्सिमम ऑफ 5 पॉइंट्स, एक पब्लिकेशन का आपको एक मार्क्स एक मार्क दिया जाएगा। अगर आपके 3 हैं तो 3 मार्क्स, 5 हैं तो फिर 5 मार्क्स आपको दिए जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम टोटल पॉइंट्स जो है वो कितने बन जाते हैं, 100। तो इस तरीके से अगर हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आएंगे जब, तो एफिडेविट फॉर्मेट जो आपको अपलोड करना है फर्स्ट क्लास जुडिशियल मैजिस्ट्रेट से अटेस्ट करवा के, तो इसका फॉर्मेट ये नीचे यहाँ पर दिया हुआ है। तो <clears throat> ये आप जो है फॉर्म फिल करने से पहले इसको अटेस्ट करवा लें अपने जुडिशियल मैजिस्ट्रेट से, तो उसके बाद जो है वो अपना ऑनलाइन फॉर्म फिल कीजिए। तो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बस यही इंफॉर्मेशन देनी थी। So that's the end of video. Thanks for watching. As always, God bless you all.